हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल QUANTOTSAV पर। आज 20 फरवरी है और आज ही मेरा document verification है। मैं आपको Hajipur Zone से हूँ। तो चलिए इस वीडियो में देखेंगे कि डीवी के दौरान मैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जा लेके जा रहा हूँ और जैसे ही मेरा document verification ओवर होगा तो मैं आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा कि Hajipur Zone में किस प्रकार से डीवी और मेडिकल कराया जा रहा है। लेकिन इससे पहले आप देख लीजिए कि डीवी के दौरान कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जाना बहुत ही आवश्यक है। तो देखिए, सबसे पहले आपको डीवी का कॉल लेटर जो आपको मिला है रेलवे के द्वारा जारी किया गया, वो आपको ज़रूरी है रखना। दूसरा पीईटी कॉल लेटर, तीसरा सीबीटी का कॉल लेटर और चौथा एप्लीकेशन फॉर्म। लेकिन देखिए दोस्तों, बहुत बच्चों के क्वेरी आते हैं कि ये एप्लीकेशन फॉर्म मेरे पास नहीं है, सीबीटी कॉल लेटर का लोअर पोर्शन नहीं है। तो घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखिए एप्लीकेशन फॉर्म मेरे पास भी नहीं है, डीवी का कॉल लेटर, पीटी और सीबीटी का तो है, लेकिन एप्लीकेशन फॉर्म मेरे पास भी नहीं है। लेकिन जिन भी भाइयों का आने वाले दिनों में डीवी है तो वो जो भी आपके पास नहीं है उनका आप एक एफिडेविट जरूर बनवा लें। मतलब कि आप किसी भी नज़दीकी न्यायालय में जाके आप ये कहिए कि मेरा एप्लीकेशन फॉर्म खो गया है, उस रिगार्डिंग वो आपको एफिडेविट बनवा देगा, वो एफिडेविट आप लेके ज़रूर जाएं। उसके बाद देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो मैट्रिक का मार्कशीट, मैट्रिक का सर्टिफिकेट, ये आपको डेट ऑफ बर्थ को प्रूफ करने के लिए ये डॉक्यूमेंट्स बहुत ही आवश्यक होते हैं। अदरवाइज आपको इंटरमीडिएट के मार्कशीट, सर्टिफिकेट और ग्रेजुएशन के मार्कशीट और सर्टिफिकेट भी ज़रूर रखने हैं। हालांकि कुछ जोनों से मैंने पता किया है कि वहां आपको इंटर और ग्रेजुएशन का नहीं मांगा जा रहा है, लेकिन फिर भी आप अपने साथ इसे ज़रूर कैरी करें, क्योंकि वहाँ कोई जरूर नहीं है कि आपसे नहीं मांगा जाएगा। अलग-अलग जोन की बात है, सभी जोन में अलग-अलग क्राइटेरिया से डीवी और मेडिकल कराए जा रहे हैं, तो आप इसके अपने साथ ज़रूर कैरी कीजिएगा। वहीं अगर हम मैं ओबीसी एनसीएल से आता हूँ तो देखिए आपको ओबीसी का सर्टिफिकेट रखना है सेंट्रल लेवल का। ओबीसी के सर्टिफिकेट जो रेलवे फॉर्मेट पे आपने बनवाया होगा वो ज़रूर रखिएगा, और ओबीसी का डिक्लेरेशन है जो कि नोटिफिकेशन में दिया गया, ये भी ज़रूर कैरी करना है आपको। वहीं प्रूफ में आपको आइडेंटिफिकेशन प्रूफ में आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड और वोटर आईडी कार्ड कोई भी दो एटलीस्ट ज़रूर रख के जाइएगा। आधार कार्ड और पैन कार्ड कम से कम एक अल्टरनेट में ज़रूर लेके जाना है आपको। और देखिए अगर आपके पास पुराने फ़ोटो हैं तो आठ पीस पुराने फ़ोटो रख लीजिएगा। ऐसे तो रेलवे के द्वारा छः पीस ही बोला गया, लेकिन दो आप एक्स्ट्रा ज़रूर रख के जाइए। और अगर आपके पास न्यू फ़ोटो है तो न्यू फ़ोटो लेके जाइए, क्योंकि देखिए ये कोई मेनली तो वो रेलवे के द्वारा ओल्ड फ़ोटो मांगा जा रहा है, लेकिन अगर नहीं है तो आप न्यू फ़ोटो ज़रूर लेके जाएँ। तो चलिए मैं आपको अपने डॉक्यूमेंट्स भी दिखा देता हूँ कि देखिए ये मेरा डीवी कॉल लेटर है कि आप देख सकते हैं कि मेरा डीवी 20 फरवरी को है और रिपोर्टिंग टाइम मेरा डेढ़ बजे है और मेरा सेंटर कहाँ दिया गया, ये डाकबंगला रोड है आपको, वहीं पे पटना में मेरा सेंटर दिया गया। तो दोस्तों ये मेरा देखिए डीवी कॉल लेटर है आगे अगर हम बढ़ते हैं तो ये देखिए हमारा ये आपको पीटी का कॉल लेटर है जो कि आपको फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के दौरान मिला था। तो ये आप देख सकते हैं कि मेरा फिजिकल हुआ था आपको, ठीक है। तो ये सारे चीज़ आपको ज़रूर रख के जाने हैं। वैसे एप्लीकेशन फॉर्म मेरे पास भी नहीं है दोस्तों, तो घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, उसके थ्रू आपको बाहर नहीं किया जा सकता है डीवी से, क्योंकि देखिए एप्लीकेशन फॉर्म वहाँ आपको रेलवे के पास पहले से मौजूद होते हैं, तो वो आपको एक फ़ाइल में आपके एप्लीकेशन फॉर्म देगा, ठीक है। अगर आपको अभी भी टाइम है तो आप इसके एफिडेविट ज़रूर बनवा लें। मेरे पास समय नहीं था इसलिए मैं एफिडेविट नहीं बनवा पाया दोस्तों। ये चार चीज़ आपको ज़रूर ध्यान में रखना है। उसके बाद देखिए, उसके बाद दो, दोस्तों देखिए ये मैट्रिक का मार्कशीट है। मैट्रिक का मार्कशीट भी आपको ज़रूर लेके जाना है। आपने जिस भी ईयर किया मैट्रिक का मार्कशीट रखिएगा, क्योंकि देखिए ये डेट ऑफ बर्थ को प्रूफ करता है कि आपका डेट ऑफ बर्थ ऑथेंटिक है या नहीं, रियल है कि नहीं। तो मैट्रिक का मार्कशीट हो गया दोस्तों। दूसरा, आप सर्टिफिकेट मैट्रिक का भी ज़रूर लेके जाएँ। ऐसे तो कोई एक से ही काम चल जाता है, लेकिन आप दोनों ज़रूर रखिएगा। अगर आपका हायर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन है तो मैट्रिक का, इंटर का और आपको ग्रेजुएशन का, तीनों का ज़रूर मार्कशीट और सर्टिफिकेट कैरी कीजिएगा। अब आते हैं देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है ये दोस्तों कि आपने ओबीसी जो बनवाया होगा सेंट्रल लेवल का, सबसे पहले आप उसे कैरी कीजिएगा। ओबीसी जो आपने सेंट्रल लेवल का बनवाया, देखिए दोस्तों मेरा सीओ, एसडीओ और डीएम तीनों लेवल पे बना हुआ था, तो इस फॉर्मेट में आपको सेंट्रल लेवल का होता है, ये ज़रूर आपको कैरी करना है। इसकी एक कॉपी, ओरिजिनल कॉपी आप ज़रूर लेके जाइएगा। और रेलवे के द्वारा देखिए दोस्तों जो जारी किया गया है, रेलवे के द्वारा ओबीसी फॉर्मेट जो जारी किया गया था उस पर साइन करवाना था दोस्तों। अगर आप एसडीओ लेवल तक भी करवाते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैंने देखिए आपको एसडीएम लेवल तक का करवाया था, तो सीओ, आपको एसडीओ और आपको डीएम तीनों लेवल पे मैंने करवाया था। और दोस्तों ये सबसे बड़ी बात ध्यान रखनी है आपको कि फॉर्म के आपको जो फॉर्म फिलअप का डेट आया था आपको अभी यानी अभी से लेके पिछले एक साल तक का आपको ओबीसी वैलिड है, अगर उससे पहले का है तो वो वैलिड नहीं हो रहा है दोस्तों। ये बात जरूर ध्यान रखिएगा, पिछले एक साल का होना चाहिए। तो देखिए दोस्तों मेरा ओबीसी कब का है ये भी आप देख सकते हैं कि मैंने हाल फिलहाल ही बनवाया था आपको सत्ताईस नौ को और छः दस को देख सकते हैं दोस्तों, नौवें दसवें महीना में मेरा ओबीसी बना हुआ था, तो मेरा बहुत ही रिसेंट है। तो आप भी कोशिश कीजिएगा रिसेंट वाला बनवा लीजिए, और जिनके पास है तो उनके पास तो बहुत अच्छी बात है। ये देखिए ये एनेक्सर टू में आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा दोस्तों, यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए इसे फिल नहीं करना, इसको आपको डीवी के दौरान जो डीवी अधिकारी है उनके सामने ही फुलफिल करना है। अगर आपको ये नहीं है तो मैं आपको कमेंट सेक्शन में नोटिफिकेशन का लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ से उसे ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा दोस्तों। फिर आते हैं आपका आइडेंटिफिकेशन प्रूफ में, तो ये आपके पास आधार कार्ड है ज़रूर होगा, आप आधार कार्ड लेके जाइए। अगर आधार कार्ड नहीं है तो PAN card, voter ID card, driving licence, ये सब भी आप कैरी कर सकते हैं अपने साथ दोस्तों। लेकिन कोशिश कीजिएगा कम से कम दो प्रूफ जरूर रख के जाना। जैसे देखिए मैं आधार कार्ड और पैन कार्ड लेके जा रहा हूँ, और फिर आपको सिक्स फोटोज़ ज़रूर रखने हैं जो पुराने जो आपने फॉर्म भरते समय किया था। अगर आपके पास नहीं है तो घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप न्यू फोटो भी ले जा सकते हैं। और दोस्तों जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको दिखाए हैं इसके दो कॉपी फोटो कॉपी सेट बना लेने हैं आपको, ठीक है। उनको एक एक करके आप पिनअप कर लीजिएगा। लेकिन मेरी सलाह यही रहेगी कि दो रेलवे के द्वारा कहा गया, लेकिन आप एटलीस्ट कम से कम तीन सेट कॉपी ज़रूर लेके जाएं, ताकि आपको वहाँ कोई भी परेशानी हो तो आपको परेशानी ना हो, आप आसानी से उसे डॉक्यूमेंट्स दे सकें। तो दोस्तों आज मेरा 20 फरवरी है, डेढ़ बजे से मेरा रिपोर्टिंग होगा। I hope चार से पाँच बजे तक मैं ख़त्म हो जाना चाहिए। तो जैसे ही मेरा डीवी ख़त्म होता है तो मैं आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा कि Hajipur Zone में किस प्रकार से डीवी कराए जा रहे हैं। और कल मेरा मेडिकल होगा तो मैं मेडिकल का भी वीडियो ज़रूर बना के डालूंगा, इसलिए आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं शाम में या फिर कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।